इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Eco Remedies Eco Ensulin liver को डिटॉक्सिफाई करता है और इको इंसुलिन के साथ रक्त शर्करा के स्तर को बनाए रखता है, जो मेथी के बीज और करेले के प्राकृतिक गुणों से भरपूर होता है। आंवला और जामुन की उपस्थिति एक अतिरिक्त लाभ है क्योंकि यह प्रतिरक्षा प्रदान करता है और स्वाभाविक रूप से स्वास्थ्य को बनाए रखता है। हल्दी एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करती है और जामुन को प्रतिरक्षा बढ़ाने वाले गुण कहा जाता है। इसका उपयोग मधुमेह, एलर्जी, वायरल संक्रमण, सूजन और गैस्ट्रिक अल्सर के उपचार में भी किया जाता है। आंवला में उच्च विटामिन सी सामग्री के कारण ये प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने में मदद करता है, उम्र बढ़ने को धीमा करता है, गले के संक्रमण से राहत देता है, रक्त शर्करा के स्तर को कम करता है और हृदय स्वास्थ्य में सुधार करता है। यह अग्न्याशय के स्वास्थ्य को बनाए रखते हुए सामान्य इंसुलिन स्राव को बनाए रखने में भी मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह अग्न्याशय के स्वास्थ्य को बनाए रखते हुए सामान्य इंसुलिन स्राव को बनाए रखने में मदद करता है। दो, मेथी के बीज के अर्क से समृद्ध ये लीवर को डिटॉक्स करने और रक्त शर्करा के स्तर को बनाए रखने में मदद करता है। तीन, ये प्राकृतिक खाद्य पूरक उम्र बढ़ने के संकेतों को धीमा करने में सहायता करता है और प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाता है। चार, इसका उपयोग मधुमेह, एलर्जी, वायरल संक्रमण, सूजन और गैस्ट्रिक अल्सर के उपचार में भी किया जाता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।